नमस्कार मैं प्रियंका स्थाना आप देख रहे हैं वीके नियूस असम को देश से काटने और देश में चक्का जाम करने के सपने रखने वाले शर्जिल इमाम की मुश्किने लगातार बढ़ती जा रही है बताते कि शर्जिल की रिमान तीन दिनों के लिए और बढ़ा दी गई है तो वहीं पिछले पांस दिनों की पूश्टाश में पुलिस ने बड़े खुलासे भी किये हैं तफ्तीश में सामने आया है कि शर्जिल के तार कटरवादी मुसलिम संगठन पॉपुलर फ्रेंट ओफ इंडिया से भी जुड़े हुए है खैर शर्जिल के मनसूबों और सपनों से तो हर कोई वाकिफ है कि किस तरह वो भारत को एक इसलामिक राष्ट बनाना चाता था वैसी गौर करने वाली बात ये है कि भले ही शर्जिल को गिरफतार कर लिया गया हो लेकिन देश में शर्जिल के फिक्रमंदों की कमी नहीं है जो कि खुले आम घूम रहे हैं इसी कड़ी में मुंबई के आजाद मैदान में LGBTQ के अधिकारों की आड में एकता मार्च का आयोजन किया गया इस्रेली का नाम तो एकता मार्च था लेकिन इनके नारों से आप इनकी अनेकता और मांसिकता का पता लगा सकते हैं ये नजारा किसी मुस्लिम बहुल राष्ट का नहीं बलकि मुंबई का है जहां उस शर्जिल के सपनों को मंजिल तक पहुचाने की बात की जा रही है जिस पर देश द्रो का मुकदमा दर्ज है जिसका सपना है कि देश को तोड़ दिया जाए और इस्लामिक राष्ट बनाया जाए और ये नारे मुंबई की उस धर्टी पर लगाय जा रहे हैं जहां के सीम उद्धर ठाकरे खुद को हिंदुत्य की पहचान बता कर देश की अखंडता का जंडा फेराते हैं बतादे कि इस मार्च का वीडियो वाइरल होने पर बिजेपी नेता और महराष्ट के पूर्मुख्य मंत्री देवेद्र फटनविस ने शिवसेना पर निशाना साथते हुए कहा कि अगर शिवसेना सरकार में नहीं होती और एंसीपी कॉंग्रिस के साथ सरकार नहीं बनाई होती तब भी क्या वे ऐसे देश द्रोही नारे मुंबई की धर्दी पर बरदाश्ट करते उद्दव ठाकरे को आगे आकर इस मामले में मुकदमा दर्ज करना चाहिए वैसे गौर करने वाली बात ये है कि शर्जिल के सपने पूरे करने का वीडियो काफी दिनों से वाइरल हो रहा था लेकिन उद्धव सरकार को सुद नहीं थी लेकिन जब फटनविस ने फटकार लगाई तब उद्धव सरकार को भी होशा गया और राश्विरोधी नारे लगाने को लेकर मुंबई पुलिस ने सोमवार को समाजिक कारे करता उर्वशी चूड़ा वाला समेत 50 लोगों पर देश द्रोह का मामला दर्ज किया है बता दे कि उर्वशी चुड़ा वाला खुद को समाजिक कारेकरता के तौर पर पेश करती हैं लेकिन उनका सपना शर्जिल के सपनों को पूरा करना है इसलिए शायद इस रैली में उन्होंने सबसे आगे आकर शर्जिल के सपनों को मन्जिल तक पहुचाने के नारे लगाए खैर ये मुंबई की बदलती तस्वीर है जहांके CM उद्धो का कहना है कि हमने कॉंग्रेस और NCP का हाथ भले ही थामा हो जिन में मुंबई की धर्टी पर शर्जिल के सपने पूरे करने की ललकार लगाने की हिम्मत आ गई है इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताईए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें साथ ही हमारे चानल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें